नमस्कार दोस्तों, मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAY FANTASY में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं आज का दिन का पहला मुकाबला जो कि dream11 women super smash T20 का है। जैसा कि आप जानते हो कि हम लोग हर बार इस मैच को, सारे मैचेस को अच्छे ढंग से कवर करते हैं और सारे मैच खेलते हैं तो इस सीरीज़ का, तो इस बार भी हम लोग खेलने वाले हैं। पिछले साल भी हम लोगों ने अच्छा खासा क्लीन स्वीप किया था। और रेगुलर व्यूवर्स हो तो आपको मालूम होगा, बार बार बताने की जरूरत है नहीं। तो CANTERBURY MAGICIANS और CENTRAL HINDS के बीच में जो मैच खेला जाना है उसके ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं। telegram से नहीं जुड़े हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी जाओ और telegram channel से जल्दी जाकर के ज्वाइन कर लेना, ठीक है भैया, बिकॉज फाइनल टीम तो आपको वहीं पे मिलेगी। अब चलो डिस्कस कर लेते हैं इस सारे, अ, इनका स्क्वाड डिक्लेयर हो चुका है, मैंने telegram पे डाल रखा है स्क्वाड, आप जाकर के चेकआउट कर लेना। वैसे मैं भी चलूँगा तो आपको सारे प्लेयर का स्क्वाड बता दूंगा। दो वीडियो चैनल पे पहले से ही अपलोडेड है, जरूर जाकर के चेकआउट करना, senior women's one day trophy का, ठीक है। तीसरा वीडियो हमारा ये होने वाला है। अब इनके बारे में भी मैं जल्दी से डिस्कस कर देता हूँ आपको। telegram पे चल के पहले स्क्वाड देख लेंगे, फिर आकर के स्टैट्स और फिर आकर के dream11 पे टीम वगैरह क्रिएट कर लेंगे। तो गाइस ये रहा हमारा telegram channel, ठीक है। इसमें मैंने स्क्वाड डाल रखा है दोनों का, मेंस का भी और वुमेन का भी, दोनों का जो स्क्वाड है वो आ चुका है। और मैं आपको चलो इस स्क्वाड में कौन कौन से प्लेयर आपको खेलते हुए दिख सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो चलो अब यहाँ पे देखते हैं कौन कौन से प्लेयर को क्या क्या अब हम लोग, अ, अपने टीम में किसको किसको रोटेट करने वाले हैं, ठीक है। तो पूरे ध्यान से देखना गाइस, ठीक है। तो चलो अब यहाँ देखोगे तो यहाँ पे आपको एमी सदरवेट खेलते हुए दिखेंगी, कैटी एंडरसन दिखेंगी, सारा असुमन दिखेंगी, मिजी बैंक्स दिखेंगी, ठीक है। ये चारों प्लेयर आपको इंपॉर्टेंट हैं और चारों अच्छी खासी आपको खेलते हुए दिखेंगे। अभी स्क्वाड पे भी, मतलब अभी जो स्टैट्स है उस पर भी चलेंगे तो ध्यान रखना। Natalia Cox, Jodi Dean, Abigail Zaken और लॉ ह्यूज, आपको ये चार प्लेयर खेलते हुए दिखेंगी। Abigail Zaken, Laura Hughes, Jodi Dean और नतालिया कॉक्स आपको खेलते हुए दिखने वाली हैं। उसके बाद देखेंगे फ्रैन विल्सन, ठीक है, गैबी सुलेवन दिखेंगी, जेसिका सीमंस दिखेंगी, जसिंता सेवेज दिखेंगी। ये सब चारों प्लेयर आपको खेलते हुए दिखने वाली हैं। अब इनके जो टीम है ना सेंट्रल हिंड्स के, अब उसमें देखो कौन कौन से प्लेयर खेलते हुए दिखेंगे, थोड़ा जूम कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे ढंग से समझ में आ जाए। अब यहाँ देखोगे तो नतालिया डॉड आपको खेलते हुए दिखेंगी, जेस वैटकिन दिखेंगी, जॉर्जिया अटकिंसन दिखेंगी, ऑसियन बार्टलेट दिखेंगी। और एक नए स्क्वाड में प्लेयर ऐड हुई हैं जो कि अनकैप्ड प्लेयर है, अगर आज ये खेल जाती हैं तो फिर ये इनका डेब्यू होगा। प्रिजनाज चैटर्जी का है, फ्लोरा डेवनशायर आपको खेलते हुए दिखेंगी, कैटी गेगिंग, फिर उसके बाद Claudia Green, Michaela Grigg, Melissa Hanson, Rosemary Mair और कैरी टॉमिलिनसन। ये सारे प्लेयर आपको खेलते हुए दिखने वाली हैं जो मैंने स्क्वाड में आपको दिखा दिया। अब बात रहा स्टैट्स के ऊपर, तो चलो स्टैट्स जल्दी से देख लेते हैं, फिर आकर के dream11 पे टीम वगैरह क्रिएट कर लेंगे। तो गाइज ये है टी ट्वेंटी का मुकाबला, तो टी ट्वेंटी मैच पे हम लोग फोकस करेंगे, ठीक है। और तो चलो इनके टीम का पहले जान लो, दो मैचेस हार के जीत के आ रही है, फिर हारी, फिर दो मैच जीती, फिर दो मैच जीती, फिर हारी, फिर जीती, फिर हारी, मतलब ऐसे ऐसे इनका करके आ रहा है इनके टीम का परफॉर्मेंस। तो कुल मिलाकर मेरे से पूछोगे तो इनका टीम का परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा है। तो चलो अब इनके प्लेयर के स्टैट्स वगैरह मैं जल्दी से आपको बता देता हूँ कि किसको किसको अपने टीम में आप लेकर के जाना और किसको नहीं। पूरे वीडियो को ध्यान से देखना, ठीक है। तो और मैं आपको सीधे सीधे ये बताऊंगा ना कि किसको ट्राई करना है किसको ट्राई नहीं करना है, ठीक है। मैं आपको ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं लूँगा, रिसेंट स्टैट्स में नहीं गिनवाऊंगा, आप खुद चेक करते चलना, मैं डायरेक्ट बताऊंगा किसको रखना है किसको नहीं रखना है। नतालिया कॉक्स का देखोगे ना तो इनका दो रन है, तीस रन है, जीरो जीरो, फिर तेईस, फिर इक्कीस, फिर पाँच, तो कुल मिलाकर के इनका नखरा वाला परफॉर्मेंस है, एवरेज रिकॉर्ड है, मैं अपनी टीम में लेकर के नहीं जाने वाला हूँ। जसिंता सेवेज का देखोगे, स्मॉली की टीम की बात कर रहे हैं यार, आप इनको ग्रैंडली भी जरूर ट्राई करना। उसके बाद आती है जसिंता सेवेज। अब इनका देखोगे तो जीरो विकेट एक ओवर, छब्बीस रन जीरो विकेट दो ओवर, बीस रन दो विकेट तीन ओवर, चार रन जीरो विकेट दो ओवर। कुल मिलाकर के आपको ज़्यादातर कभी कभी बॉलिंग से दे देंगी, कभी कभी बैटिंग से पॉइंट दे देंगी, तो थोड़ा इनके ऊपर विश्वास आप कर सकते हो और जसिंता सेवेज को अपनी टीम में आप लेकर के जा सकते हो। एल ह्यूज का देखोगे तो विकेट कीपिंग सेक्शन से अभी तक इन्होंने कुछ झंडा नहीं गाड़ा है, तो मैं अपनी टीम में नहीं रखूंगा। मेलेसिया सॉरी मेलिसा बैंक्स, आप इनका देखोगे ना टी ट्वेंटी में रिकॉर्ड तो बहुत अच्छा खासा है और वनडे में भी अच्छा खासा ये करके आ रही है और मेरे लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर साबित होंगी और मैं अपनी टीम में इनको लेकर के जाने वाला हूँ। जेसिका सिमंस भी स्क्वाड में है। आप इनका देखो तो लास्ट के दो मैच में इनको चार विकेट मिला है। कुल मिलाकर के परफॉर्मेंस इनका अच्छा खासा रहता है और गिनने गिन के देखना पड़ेगा कि पूरे जो ये इनके जो स्क्वाड में बॉलर जो खेलेंगे उसमें इनका प्रमुख बॉलर के रूप में ये खेल रही है नहीं खेल रही है कम, क्योंकि इनका ओवर कट जाता है कभी कभी, because अगर बहुत सारे बॉलर खेल जाते हैं एक टीम में तो ठीक है, तो थोड़ा ध्यान रखना, मैं अपनी टीम में लेकर के जाऊँगा। गैबी सुलिवन का देखोगे तो हर मैच में परफॉर्मेंस वाइज तो बोलने की जरूरत है ही नहीं, मेरे टीम में हंड्रेड परसेंट रहने वाली है और मैं अपनी टीम में लेकर के जाने वाला हूँ। ली ताहू का स्क्वाड में नाम नहीं था तो ये आपको खेलते हुए नहीं दिखेंगी। जॉर्डी डीन का स्क्वाड में नाम था और प्लेयर वाइज मुझे अच्छे खासी प्लेयर लगी हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों करना जानती हैं। वनडे में टी ट्वेंटी में इनका अभी तक कुछ खास मुझे नहीं दिखा है, तो ग्रैंड लीग में ही रोटेट करो, इजी से आप स्क्वाड में नहीं है। उसके बाद आती हैं कैटी एंडरसन। आप इनका टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड देखोगे चाहे फिर वनडे का रिकॉर्ड देख लोगे, आपके लिए अच्छी खासी प्लेयर साबित होते हुए दिखेंगी, बैटिंग बॉलिंग दोनों करना जानती है और अपने टीम की अच्छी खासी प्लेयर रहने वाली है, तो मैं अपनी टीम में लेकर के जाऊँगा और आपको मन है तो जरूर लेकर के जाना। सारा सुमन का देखोगे तो टी ट्वेंटी में इनका अच्छा खासा स्टैट्स है भैया। आप देखो रिसेंटली स्टैट्स तो तीन एक विकेट एक विकेट दो विकेट, तो अपने टीम में आप लेकर के जा सकते हो, मेरे टीम में तो रहेंगी। एबिगेल जर्कन का देखोगे ना तो आ, कुछ खास नहीं है, ग्रैंड लीग रोटेट करो। एमी सदरवेट इनका स्क्वाड में नाम था और आपके लिए प्लेयर बहुत तग, तगड़े वाली रहने वाली, एक मिनट चेक कर लेते। तो गाइस एमी सदरवेट आपको खेलते हुए दिखेंगी, इनका स्क्वाड में नाम है और कैप्टन मेरी यही रहने वाली, मैंने आपको यहीं पर बता रखा है। और डिफॉल्ट आप स्टैट्स चेक कर सकते हो, मैंने सारे यहाँ पर स्टैट्स लिख रखे हैं वनडे टी ट्वेंटी दोनों का। फ्रैन विल्सन का देखोगे तो मुझे कुछ खास प्लेयर नहीं लगी है, आराम से इनको ग्रैंड लीग में रोटेट करो। और थोड़ा देख लेते हैं कि इधर से कोई स्क्वाड में तो नाम नहीं है किसी का, नहीं किसी का नहीं है। जो भी स्क्वाड में प्लेयर थे मैंने सारे डिस्कस कर दिए हैं आपके साथ। अब वो सेंट्रल हिंड्स वोमेन के बारे में है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। उससे पहले वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है, जो कि बिल्कुल लग रही होगी, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो यार, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, आप बेल आइकन दबाकर ऑल करके जुड़ जाना। रोजाना इसी तरह के वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेंगे, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, कोई पैसा आपको देखने को नहीं मिलने वाला है। ठीक है, तो जल्दी आ जाओ telegram पे, हम लोग दोनों, दोनों मिल करके विन करने वाले हैं भैया। तो चलो जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं जो नेक्स्ट टीम है उसके ऊपर। तो गाइस सेंट्रल हिंड्स वोमेन का देखोगे ना तो लगातार ये मैच हार के ही आ रही है, इनको हार का सामना करना पड़ा है। इतने सारे मैच में सिर्फ इन्होंने दो मैच विन कर रखे हैं टी ट्वेंटी में। ठीक है, वनडे में भी अच्छे खासे इनका परफॉर्मेंस नहीं रहता है। तो चलो अब इनके प्लेयर के स्टैट्स वगैरह जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं वीडियो को बिना स्किप किए, ठीक है। चलो टी ट्वेंटी में देखोगे इनके स्टैट्स जेस वैटकिन का कैप्टन है इस टीम के, प्लेयर वाइज बहुत अच्छे खासे प्लेयर आपके लिए बन सकती हैं और मैं अपने टीम में तो इनको बिल्कुल लेकर के जा सकता हूं और वीसी शायद मैं इन्हीं को बना करके जाऊंगा, तो थोड़ा ध्यान रखना इनके ऊपर, because ये आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हुए दिख जाती है और कंप्लीट चार ओवर डालती है, डेथ में डालती है, तो मेरे टीम में आ जाएंगी। जॉर्जिया अटकिंसन का देखोगे तो टी ट्वेंटी में अच्छी खासी आपको परफॉर्मेंस करते हुए दिख जाएंगे, थोड़ा बहुत बॉलिंग भी कभी कभी कर जाती हैं, तो पंद्रह बीस रन आपको बैटिंग से और फिर एक आध दो विकेट भी निकाल जाती हैं, तो फिर आपको चालीस पचास पॉइंट देते हुए दिख जाएंगे, तो फिर आपके लिए अच्छी खासी प्लेयर बन सकती हैं। तो मैं जॉर्जिया अटकिंसन को लेने जाना जाऊंगा लेकर के। कैरी एन टॉमलिंसन मेरे टीम में नहीं रहने वाली है, टी ट्वेंटी में इनका स्टैट्स कुछ खास नहीं है। मिकायला ग्रिग का देखोगे तो कुछ खास इनका स्टैट्स इनका भी नहीं है, तो मैं अपने टीम में नहीं रोटेट करने वाला हूँ। मेलिसा हेंसन, क्यों मुझे लग रहा है कि ये मैच आपके लिए अच्छा खासा जा सकता है, तो थोड़ा ध्यान रखना है मैच के ऊपर, ठीक है। मेलिसा हेंसन के ऊपर देखोगे तो ये भी मेरे टीम में नहीं बैठने वाली है, मुझे कुछ खास प्लेयर नहीं लगे हैं। क्लाउडिया ग्रीन शायद इनका स्क्वाड में नाम नहीं है, एक मिनट चेक कर लेता हूँ गाइज। तो गाइज क्लाउडिया ग्रीन खेलने वाली है इस मैच को और मेरे टीम में आ जाएंगी और मैं इनको अपनी टीम में लेकर के जा लूँगा। दो विकेट, तीन विकेट और एक विकेट, इनका रिसेंटली परफॉर्मेंस बहुत अच्छा खासा है और मेरे टीम में आ जाएंगी। रोजमेरी मेयर का देखोगे इनका तो रिसेंटली स्टेट्स उतना कुछ खास दिखा नहीं है, लेकिन अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो शायद मैं रोजमेरी मेयर को अपनी टीम में लेकर के जा सकता हूँ। नतालिया डॉट आपको खेलते हुए दिखेंगे, लेकिन कुछ खास इनका स्टैट्स ही नहीं भैया, क्यों मैं अपनी टीम में ट्राई करूँ। लेकिन विकेट कीपिंग सेक्शन में इनसे बेटर आपको चॉइसेस कोई नहीं मिलेगा, तो आप अपने टीम में आप इनको इन्हीं को लेकर के जाना पड़ेगा। इमली कनिंघम मेरे टीम में नहीं आएंगी। हन्ना रोवे शायद स्क्वाड में है या नहीं, एक मिनट। तो गाइज हन्ना रोवे आपको खेलते हुए नहीं दिखने वाली हैं, ठीक है। ऑसिन बार्टलेट खेलते भी है तो कुछ खास नहीं है, और फ्लोरा डेवनशायर खेलेंगे भी तो कुछ खास इनका स्टैट्स नहीं है। बाकी जो भी मैंने आपको स्क्वाड में दिखाया है सारे प्लेयर आपको वही खेलते हुए दिखेंगी, बाकी यहाँ पे कोई भी खास प्लेयर नहीं है। जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थी मैंने सारे डिस्कस कर दिए हैं आपको। अब चलो जल्दी से फटाक से एक अच्छी सी ड्रीम की टीम क्रिएट करते, देखते किसको किसको अपनी टीम में आप लेकर के जा पाते हो, किसको ड्रॉप कर पाते हो। सारा कुछ मैंने आपको I hope समझाया है बहुत अच्छे तरीके से और अभी तक तो आप समझ ही गए होंगे। और ये ग्रैंडली के लिए बहुत अच्छा खासा मैच है, स्पेशली स्मॉल लीग भी आप खेल सकते हो, स्मॉल लीग में भी आपके लिए अच्छे खासी ये मैच बनने वाली है। तो पूरे वीडियो को ध्यान से देखोगे तो भैया आप तो जीतोगे ही जीतोगे, ठीक है। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया हो तो कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लो, because सबसे इंपॉर्टेंट काम आपके लिए ये रहने वाला है। जो भी इंपॉर्टेंट मैचेज होते हैं उसके वीडियो आते हैं और बेल आइकन दबाकर ऑल किए रहोगे ना सब्सक्राइब करके, तो आपके लिए प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा, नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो आप अच्छे ढंग से इस मैच को विन करने वाले हो। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में देखोगे तो नतालिया डॉड है, इनके अलावा मुझे और कोई प्लेयर चॉइस ही नहीं है कि मैं इनको अपनी टीम में लेकर के और कोई किसी प्लेयर को लेकर के जाऊँ, ठीक है। Because मुझे एक प्लेयर रखना है, मिनिमम एक प्लेयर तो मुझे रखना ही पड़ेगा विकेट कीपिंग सेक्शन से, तो मैं इनको रख करके चलने वाला हूँ। बैटिंग सेक्शन पे आते हैं तो भैया यहाँ देखो तो कैटी एंडरसन, इनके अलावा और देखते हैं नटालिया कॉक्स को मैं अभी के लिए नहीं रखूंगा अपनी टीम में, मिकायला ग्रिग को नहीं रखूंगा मैं अपनी टीम में, टॉमलिंसन को नहीं रखूंगा, कलिंगम को नहीं रखूंगा, फ्रायन विल्सन, यहाँ से कोई खास प्लेयर मुझे नहीं दिखने वाली है। लास्ट में देखेंगे अगर जगह बन पाएगा तो नटालिया कॉक्स को रखेंगे, नहीं तो फिर ड्रॉप कर देंगे। ऑलराउंडर सेक्शन पे आते हैं तो एमी सदरवेट, हरना रोवे नहीं खेलने वाली इस मैच को, मैं बता रहा हूँ गाइस, पहले से कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखो, बहुत अच्छा खासा ये मैच आपके लिए जा सकता है। जेस वेटकिन को मैं रखने वाला हूँ, फिर नीचे से कोई खास प्लेयर आपको कोई खेलती हुई नहीं दिखने वाली। एक जॉर्डी डीन खेलेंगी लेकिन कुछ खास इनका स्टैट्स नहीं है। ऑसिन बार्टलेट खेलेंगी, जसिंता सेवेज भैया की केवल एक परसेंट इनका सिलेक्शन है, क्यों इनको पे मिस कर रहे हो? तो ओसियन बार्टलेट को जसिंता सेवन मेरे टीम में आ जाएंगी। बाकी यहाँ से कोई खास प्लेयर आपके लिए नहीं बनने वाले हैं, जो भी इंपॉर्टेंट थी मैंने ले रखा उनको, ठीक है। आते हैं हम लोग बॉलिंग डिपार्टमेंट में। यहाँ से गैबी सोलिवन मेरे टीम में रहेंगी, जॉर्जिया अटकिंसन को रखूंगा, क्लाउडिया ग्रीन को रखूंगा, लीता हाउ खेलेंगे नहीं, मेलिसा बैंक्स को रखने वाला हूँ मैं, सारा असुमैन को रखने वाला हूँ मैं। उसके बाद भैया नीचे से देखते हैं तो कोई खास प्लेयर आपको नहीं दिख रही है। रोजमेरी मेयर अगर खेल जाती हैं और सेंट्रल हिंड्स की टीम पहले बॉलिंग करती है तो फिर मैं इनके साथ चले जाऊंगा, लेकिन अगर इन सेंट्रल हिंड्स वोमेन की टीम पहले बॉलिंग नहीं करती है तो फिर तो फिर मैं यहाँ से नटालिया कॉक्स के साथ जाऊँगा। और इस हिसाब से अभी के लिए हमारी टीम क्रिएट हो गई है। अब जो फाइनल टीम होगा ना वो आपको मिलेगा कहाँ, telegram पे। Captain vice captain defaultly Amy Satterthwaite, vice captain के ऊपर अगर सोचना विचार करना है तो जेस वेटकिन को मैं करूंगा वाइस कैप्टन, या फिर मेलिसा बैंक्स या फिर गैबी सुलेवन, इन्हीं में से मैं किसी ना किसी को करके चले जाऊंगा। जो भी होगा telegram पे डिस्कस कर लिया जाएगा। फाइनल टीम तो यही रहने वाली है, स्क्वाड भी डिस्कस मैंने कर ही दिया है। डेमो टीम अभी मान के चलो, जो फाइनल होगा मैं telegram पर आपको डिस्कस कर दूंगा। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए ट्रिक वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, अपने ख्याल रखिए दोस्तों, जय हिंद।